संसत में विपक्षी संसतों के निलंबन का जो सिलसला शुरू हुआ था वो थमता नहीं दिखाई दे रहा है आज भी तीन विपक्षी संसतों को निलंबित किया गया तीनों ही निलंबित संसत कॉंग्रेस पार्टी के सदसे हैं तो दूसरी और विपक्षी विहीन हुई संसद में आज भी कई विध्यक पेश किये गए और पास भी करा ली गए तो क्या रहा आज संसद में खास देखते हैं किरपो संसत में आज भी सरकार एक के बाद एक बिल लेकर आई चर्चा कराई और पास करा लिये विपश्ट के सदसे संसत में मौजूद नहीं थे इसलिए बिल पर सवाल भी नहीं उठे और जो सदसे मौजूद थे उन पर आज भी निलंबन की कारवाई हुई लोगसभा में कॉंग् कानून बनने के बाद ये चुनाव आयोक्तों की सेवा की शर्ते और कामकाच का संचालन अधिनियम 1991 की जगा ले लेगा तो दूसरी और राजसभा से भी टेली कम्निकेशन बिल के साथ तीन अपराधिक बिलों को भी पास करा लिया गया इस बिल को लोगसभा में 20 दिसंबर को पास किया गया था इस बिल में फरजी सिम लेने पर 3 साल जेल और 50 लाग तक की जुर्माने का प्रावधान किया गया है जो बिल दोनों सद्नों से पास हुए है उन्हें राश्टपती के पास मंजूरी के लिए भी जा जाएगा राश्टपती से मंजूरी मिलने के बाद के बिल कानून बन जाएगा वैसे तो शीत कालिन सत्र 2022 तक चलना था लेकिन बिना विपक्षी दलों के चल रही संसत में सरकान ने जल्दी जल्दी बिल पास करा लिए इसलिए संसत की कारवाई एक दिन पहले ही स्थागित करती गई लोगसबा स्पिकर ओम बिरला ने कहा से 18 विध्यक पास हुए तो शुर्ने काल के दोराने 182 मामले उठाए गए दीबी लाइफ की रिपोर्ट